अगर मेरे पेटे को कुछ हो गया तो इस यनी शहर की एक-एक इमारत को आख लगा दूँगा अच्छी बाते करें याकुब सहाब जबान को काबू में रखे आप नजाने कैसी बाते करते हैं? वाकी, तो बताओ सोना कहां से आएगा सारे सिपाही उसकी हिवाज़त के लिए लगाए लेकिन फिर भी लगता है उस्मान का काम है मैं किसी हाल में भी सोना देना नहीं चाहता था हम या तो भूके मरते हैं या लड़ते हुए मर जाते हैं सोना देना जुरत का काम नहीं लेकिन मेरा पेटा अल्ला ना करे उसको कुछ हो जाए ओश यार सरदार उसमाना रहे सरदारा आपके इंतजार करवाने पर आज से बाजरत चाहता हूँ कहां पर है मेरा बेटा आपके बेटे सही सलामत है मेरा बच्चा मेरे बच्चे वहरा प्यारा पिजा जीते रहे उसमान सहाब जीते रहे आपने जो कुछ किया मैं उसके लिए शुकर गजार हूं उसमान सहाब मैं जानता था कि आप नहीं हमारे बच्चों को खत्रे में डाला कहां कहां है हमारा सोना अलूफ के पास है और नाइवार उससे इसका हिसाब जरूर लेगा मैं आपके बच्चों को बाहिफाजद यहां पर ले आया हूँ अब सौदा हो गया हमारा अब आप क्या करेंगे उसमान सहाब वो करने जा रहा हूँ जो आप नहीं कर सके मैं जंग करोगा ऐसा ना करें उसमान सहाब जानते हैं कि मैं वो हूँ जिसके पास बड़ा लशकर तो नहीं है मारा दिल बहुत बड़ा है लेकिन आप सरदराम जिनके पास लशकर तो बहुत बड़ा है लेकिन दिल छोटे हैं आप लोगों के अगर तो इसमें एक भी बात गलत नहीं है तो अच्छा रहेगा कि आप खामोश रहें जाकूब साहर जंग दोनों की होगी मगर वता सिर्फ मेरी है आप जा सकते हैं आप जा सकते हैं उसमान सहाँ अलाप की मदद करें जी ते रहीं आपका शुक्रिया उसमान सहाँ आपका शुक्रिया उसमान के लिए उसका सोना बहुत एहम है पिरोधी हर दर्वाजे पर पहरा दो मौताद रहना कहीं जरा सी भी हरकत महसूस करो तो उनकी जान ले लो इनसान हो या हैवान उसमान अब तो मारा किसा गता बुलूव क्या हम अंदर आ सकते हैं आजाओ बटा आजाओ बटा तो मिखने प…! ender अरांसे चलो मेरे बैटी मैं खोद चलूँगा चोरड़ोषे आजाओ आज़ो पेठा आज़ो पेठा आज़ो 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 आजाओ, आइस्था माशाओ लाओ, माशाओ लाओ मैं चल सकता हूँ बाबा हमारे दुश्मन काम्याब नहीं हो सके तुम चल सकते हूँ, हाँ चल सकते हूँ बेटा, जानते हो ऐसे ही मैसूस हुआ जब तुम पहली दभा चले थे माशाओ लाओ, बहुत शुक्रे लेकिन मेरा बाजू बेटा, चलो शुक्रे मेलाब अष्टा, यही था जाओ इराल से बेटा, आजो आजो, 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 आजो आजो, आजो पैसे ओ मेटा बुरण जी हम नक्श में अर्समान को अब आँ जतनी जल्दी हम से जो आपका हो कुछ जल्दी ओ, मेरा बेटा मैशाओला मैंने तुम्हें जिन्दा रहने का मौका दिया लेकिन लेकिन तुम्हारी नजर मेरे सुने पर है मैंने सुचा कि हमें दूसरे को समझते हैं लेकिन तुम तो अगल जब बैदल निकले मैंने सुचा कि ये सारा सुना उस्मान का है कमांदार इन समीनों पर सब कुछ मेरा है, समझे? सोना और तुमारा सर मेरे निशाने पर है मैं तूनों ले लूँगा, समझे तुम ये सोना जुराना तुमारी मुअर का सबब बनेगा सोना जुरानी के साथा तुमें सरूर मिलेगी असल में तुम अपने समंदर की तैमे घर को जाओगी मैंने कुछ बुला नहीं किया, कमांडार अस्मान अस्मान अब हमें स्रफे की फाइदा दिखाई दे रहा है हकीकत यह के नाइमान करारगाह पर नहीं है यही है जो वाहिद मौका है नाइमान के बेहतरीन स्रफाई यहां इस जगा उनकी करारगाह के अधराफ में दायनात है अगर हमारी तादाद यहां तक एक जैसी होती है और लशकर नहीं बढ़ता तो मुझे नहीं लगता कि हमारी जीत यकीन होगी तो आप कह रहे हैं कि इतनी तादाद में भी हम लोगों की जीतना मुम्किन थी जनाब हमारी तादाद तो उनसे बहुत कम है अब हर चीज का हिसाब हो चुका अक्तेबू तबी खरारगा के इर्द के रद पांच जगों पर नाकाबंदी कर दी गई कि यह यहा पर इन जगों पर कसीर तादाद में सिपाही हैं लेकिन यह जगा छोड़कर यहां सिपाहीं की तादाद कम है लेकिन यहां इस जगा पर खुदाई वीकर रखी है हम इसी जगा से गुजर कर जाएंगे और हमारे घोडे हम उन्हें कैसे दूसरी तरफ लेकर जाएंगे वो सारा इंतिजा पहले ही हो चुका है इस रस्ते से घोडों को गुजारने के लिए छोटे पुल तैयार होंगे अभी करीबी कवाईल के सरदारां अपने सिभाईयों को हमारी तरफ भेजे बोरां जी तीर अंदाजों की तुम कायादत कर अपने तुम सिभाईयों को लेकर उत्रोगे और फिर उसके बार उस रस्ते पर फुल काइम होते हैं ऐसे हमला करेंगे जैसे कोई भेडिये रिवड पर हमला करते हैं जो हुकमाप का फिर क्या होगा उस्मान जैसे के आपने कहा के उनकी तादास ज्यादा है, हम उन्हें करारगाह से कैसे निकालेंगे अगर वो नाइमान की कमान में होते तो पोलोग हमारा ताकुब कभी न कर पाते लेकिन वो नाइमान से इनाम के हुसूल के लिए उस्मान सापको मारने के तालिब होंगे और जब वो आपका पीछा करते हूँ आएंगे मैं उनका सामना करूँगा हम यहां पर जाल बिचा कर उनको तबाह कर देंगे फिकर ना करें सुपाहियों के बाहर निकलते ही गरारगा उनके हाथों से निकलने लगेगे और उसी वक्त जनूग की तरफ से बाला खातून अपने गुर्ट सवारों को साथ लिए हमलावर हो जाएंगे एव उल्ला हुसमान साहब मलहून खातून शुमाल की तरफ से अपने सिपाहियों को साथ लेकर हमलावर हो जाएंगे हम उनके फितने के साथ उनको जवाब देंगे ये हमारे लिए आसार नहीं होगा कोई दूसरी सूरत नहीं बची है जनाब बिल्कुल ऐसे ही, बिल्कुल ऐसे अक्टेवोर जो सिपाही बागी तुम उनकी क्यादत करोगे जो होकम हमला कैसे करना है ये तो मालूम है लेकिन हम फतेयाब कैसे होंगे क्या ये हमले हमसे पांच कुना पड़े लश्कर को शिकर्स देने के लिए काफी होंगे इस करारगा को तबह करने वाले अथियार मंगोल सिपाईों के पास है बारूद भी है और गोले हैं बहुत से उन्होंने इस सारे सामान को इंचारो कोनों में रखाए जब हम ये सब उड़ाएंगे तो वो चार हिस्सों में बढ़ चाएंगे और उनकी अलग होता ही उन्हें तबाह कर देंगे जब हम सब जंग में होंगे तो क्या यह नी शहर में दिफाई निजाम नहीं होगा और हान? और हान? जब उस्मान साहब का बेटा और हान ये नी शहर में है तो दिफाई उनकी तरह मस्बूत होगा आए माशाओला फिकर करने की कोई जरूरत नहीं आए माशाओला तेरे बहादर पेटे माशाओला अल्ला हिम्मत दे सुवा तयार रहें सब लोग इन जमीनों पर सुरच सिर्फ एहल एमान के लिए तुलू करें आए माशाओला आए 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 जाली सोना लेने पर मजबूर किया उन्होंने मुझे बताया कि मेरा सोना तुम्हारे पास है उसने मुझे यहां बेजा है इस तरह से आप मुझे मारने वाले थे और वो एक दुश्मत से छुटकारा पा ले था उस्मान को लगता है कि वो होश्यार है अब मैं वहां हमला करूँगा जाओं से है तुमात है आप यहां हैं हम भी यहां हैं एनागोल पर हमला हुआ तो क्या होगा क्या होगा अगर उसने आपकी करारगा पर हमला किया अल ओफ उस्मान तुमें बहुत दराता है ना हैं मैंने उनके सिपाईयों को खतम कर दिया और उनका समान भी ले लिया वो कैसे हमला करेगा मैं किसी से नहीं डरता कमांदार लेकिन उस्मान को कम समज़ना हमारी खलती होगी सुनो तुम तुमारे खिले का पुराना मालिक तुर्गत है मेरे पास उस्मान की चोटी सी खलती से उसका सर तंच से अलग हो जाएगा अल जी को एनकुल बेजो और तुम मेरे पास सुनो ने सिपाईों से कहो के कल सुप यहाँ आजाएं क्यूं? हम अपने खरारगागे नौकरों के साथ मिलकर उस्मान के कबीले जाएंगे पिर हम अपने शेहर जाएंगे और तुरकों से मुंसलिक तमाम चीजों को तबार बर्बात कर देंगे मेरे खिलाफ बनाएंगे यह मनसूबे उसकी एकी सजा है वो है गतले आम लेकिन हम से पहले उस्मान के कबीले में तुरकों का सर जाएगा समझे सबर्दस सिपाहियों खौतीन आज का दिन जंग का दिन है और दिलेरों का दिन है यह शहादत का दिन है दुश्मन तादाद में बहुत स्यादा है अगर हमारा दिल बड़ा है एमान पोखता है आल्ला हुआ पर ऐल्ला हुआ अर जा आल्ला हुआ आसंते दो हिए है तो मस्जा आल्ला है कभान हमारे पास ही मेरे बेटो, हम सबके यहां से जाने के बाद ये जगा आपके पास सवानत है. आपकी अमानत हमारी अमानत है. जान से दिफा करेंगे इसका. फाते बन कर आए जनाप. एए शिक्रिया, शिक्रिया बेटा. जीते रहे. बोराथ. जनाप. तो उसकी दर को लेकरागा? जो हुकमाप का. उस्मान ताहब! मेरे सिपाही यानी शेहर के दर्वाजे के पास इंतजार कर रहे हैं. अगर इजाज़त दें तो मैं भी आपके साथ आना चाहूंगा. हमारे पास आने का आपके पास या आखरी मौका था. अगर आप खलत इंतिखाब करते हैं, तो कोई और मौका ना मिलता आपको हमारे पास आने का. शुक्रिया जणाब. ओलुफ मेरा इंतकाम सदूर लेगा, अस्मान. और मैं तुम जैसे एक मुसल्मानों से हमेशा लड़ता रहूंगा. बस. आफिरों से हमेशा लड़ते आए हैं हम लोग. उन्होंने, अवे हमेशा हमारे मकसद से दूर रखना चाहां. अगर अब उन सबका अन्जाम तैय हो चुका. ऐसे ही तुम सबका खतमा होगा. रषित सकतुम अपारि निमसे, उन्होंने ना. बांए, हुआ है कि एप जाय होगते हैं. ऑराम. अजलाम. व widesलंव के दोहां होगते हैम. आझाय। हे कि मुपारिक हो यहे, तर आजनु. खड़ों से भाप खषाए गप प्राप्स. झाल, झाल माशाआलला, माशाआलला, सब ने बना फर्ज बा खूबी ने भाया हमारे सरदरान और स्पाहियों के मदद के बगएर नाइमान के लशकर को इस तरह नुक्सान पहुचाना असार नहीं था अल्ला का शुक्र है बुरान, अब बताओ ज़रा, क्या सुरते हाल है हुजूर, आज हमने बहुत से नौक्रों को मौत के घाट उतारा उन में से कई वहां से फरार होने में कामियाब हो गए नाइमान के सबसे बहतरीन मुहाफिस धमा के में मारे गए वो उसके बहुत खास थे ओए, माशाआलला हम इसे फता कहते हैं मगर उसका आधा लशकर अभी भी खड़ा है यकीनन हमारी फता है हमें सबसे बड़ी फता हासल हुई हमने शावित कर दिखाया कि कम तादाद के साथ भी थोड़े से मजलूम जालिमों पर हावी होकर फता हासल कर सकते है अब आगे क्या होगा उनके शिपाही हमारा सोच कर ही गवरा रहे होंगे वो सोच रहे होंगे क्या रोज हम लावर होंगे सोच ये और हमारे लोगों का क्या उनकी हौसला अवजाई हुई है वो जानते हैं के नाकाबले शिकस्त को भी शिकस्त दी जा सकते। जناब रशादी क्प करनी है? मसमे तयारियां शुरू करतेनी चाही है लड़की भी जहीं है, मजीद इंतजार करने का फायदा नहीं है, मुभारक महीनों में ऐसे कामों को सरअजाम देना बसंद किया जाता है, अल्ला ये रिष्टा मुभारक करें, आमीन, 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 जब हम कोनिया में थे तो उसमान का एक मनसूबा था, नाइमान शायद जल्द ही यहां आएगा, उसमान, उसने शेहत के छटे में हट डाला है, उसने नाइमान की करारगाह को तबाह कर दिया है, क्या हमें महाफिजों की तादाद बढ़ानी चाहिए, लेकिन ये तद्बीर, नाइमान को मजीद मश्कूक कर देगी, और वो सवाल क करेगा के, क्या हम उसका साथ देने के लिए तयार हैं या नहीं, वासा फुसान, पताओ पीजे, क्या तुम भी इस केल में उसमान के साथ शाबिलों, उसमान, हमारे खरारगाह पर हमला करने वाना था, या तुम्हे ये मानूम था, सिपाहियों, अपनी तलवार मयान में रखो, जलारी, नाइमान दुश्मन नहीं है हमारा, मैंने तुम से कहा, वालता सुद्दान, या तो तुम मजामत करना छोड़ दो, या मैं, पहले मैं तुम्हारी जान लूँगा, उसके बाद तुम्हारे बेटों की, और फिर मैं कौनी और तुम्हारी बागी समीने ले लूँगा, जब तुम यहाँ पहुँचे तो क्या तुमने उस्मान को यहाँ देखा, यही सबब है इस बात का, उस्मान नहायद शातर है, जब वो हमारे साथ होता है, तो हमारे लिए जहरीला होता है, उसकी हमारे दर्मियान हरकिस कोई जगा नहीं, मजाहमत नहीं हो, लेकिन मैं उस्मान की तरफ से जिम्मेदार नहीं हूँ, जब पाड़ की चोटी पर गदा मर जाता है, उसके बाद उसके मालिक के घर से बू आती है, तुम सब उसके की एकी खीमत अदा करोगे वाल्दा सुल्ताना, मैं उस्मान की तरफ से कोई कीमत नहीं चुकाऊंगी, समझ लेना, यकीन करो, तुम से भी ज्यादा उस्मान से नफरत, मैं करती हूँ नायमान, अगर सर्दारान ने उस्मान का साथ दिया, तो उन्हें बताना के इस बार, मैं सिर्फ उनके बेटों को उठाकर नहीं ले जाओंगा, जब उस्मान ने तुमसे तमाम सोना चुराया था, उसने सब पर जंग छेर दी थी, जब सर्दारान को मालूम होगा, तो वो ये भी जान लेंगे के उनके बेटों को, उस्मान ने मारने की कोशिश की। सिर्फ जानना काफी नहीं है वाल्दा। नाइमान, सब होने के बाद भी, हम तुमसे की अपना वादा पूरा करेंगे। महसूल और सारा सोना तुम्हारे पास होगा। सुने, सोना जमा करें। लेकिन, लेकिन उस्मान का खर्श, उनके सरों से अदा होगा। मैं उन समीनों को खुन का तालाब बना दूँगा। तुम लोग इसी के मुस्तैको। नाइमान इने गोल तक तो पहुँच चुका होगा। मगर वो वहाँ जाने वाला अकेला नहीं है। और अभी कुछ वक्त के लिए जरकुताय और अलगुन भी वही है। हम उनकी मदद से अलोफ के तमाम मनसूबे बरबाद कर रहे हैं उक्ताम साहब। उनका बहुत शुक्रिया है। उस कले को सबसे ज़्यादा तुम जानते हो। तुरकुत वहाँ चले जाओ उपने चंद सिपाहियों को लेकर और फिकर मत करना। जरकुताय अंदर जाने में साथ देगा तुमारा। जैसा आप चाहें। वक्त आगया है अलगा। हम अनकोल को दुबारा अपने घर बनाएंगे। फिर हम वापिस अपने शहर जाएंगे। क्या कहा। यह सच है। क्या हमेने अपना फरिजआ कर दिया॥ उश्माद साहब फक्ता की तरफ गामसन है। उन्होंने हमें या एकवात भीजेै और нажकोल के दरवाजे खूलेंगे खूलेंगे दरवाजे। शुक्र है था औल्लाका, आप पजल हुआ हुआ हम पर, खुदा का शुक्र है अब आप लोग और से सुने सबसे पहले हम खामुशी से तुर्बत सहाब हो और उनके सफाये को अंदर लाएंगे ठीक है उस्मान सहाब मगर अनागुल को फता करना नाइमान को सिर्फ रोकेगा लेकिन नाइमान को तबाह कैसे करेंगे कुछ सोचा आपने हर कोई सिर्फ अपना अपना फर्ज निभाए नाइमान पर हम लोगोंने कैसे हमला करना है यह सिर्फ मैं जानता हूँ हमारा मनसूबा क्या है वालिदा सुल्टान के साथ हम लोग इत्याद करेंगे वालिदा सुल्टान को कैसे काइल करेंगे जनाब हमारे सरदरान सोना देना चाहते थे वालिदा सुल्टान लशकर को जमा करना चाहती थे जब समाकर की गर्दन उतारी गई तो उस वक मेरा साथ दिया वालिदा सुल्टान में अलांके वो लोगों को कायल करना अच्छी तरह जानती है लेकिन हमारे लिए उन्हें कायल करना मुश्किल होगा वालिदा सुल्तान पर हमें इत्माद करने की जरूत नहीं है लेकिन अगर वो हमारा साथ देती तो कोई शक नहीं कि नाइमान के लिए मुश्किल होगे बाज़े हैं कि वालिदा सुल्तान नाइमान का साथ देती नजर आ रही है अगर हमसे इतिहाद कर ले तो हम मजबूत हो जाएंगे वालिदा सुल्तान जैसे अगर हमारी भी किस्मत हुई तो हमारे सर बहुत जल काटे जाएंगे हम इसे इतिहाद कहते हैं उक्ताम सा दुरुस्त कहा तुरुकुचा दुरुस्त कहा उस्मान सा मैं अपने सिपाहियों के साथ एना गोल में छुपने की तयारी करूँगा हर किसी को चंग मुबारक हुए जी जनाब जी जनाब चामौ बादिमोज और किजल की दरफ सपाही बेचो फ़र उन सबको तुम मनजम करोगे बस मौताद रहना जरा वो किसी दरफ से भी हम पर हमला कर सकते हैं जो कहा वो ही होगा आजाओ अजाओ आजाओ इसका जनाब तोरणाओ जब ज़ जब जब गो ल्मारो थोफ जोफ « कि अटिक हम tantoर नग जे पंग है झार चुओए बें अटने गोरा। हमें धोंग कि अटने से लोक तो बांति कि अटित्न कि अर लोकुन सब दूए अर चार्ख customer कि अप लूत Stupid थले गना फिर वबना पाराखना ठाट वए प्राव कर भाव कर टो कि नो जो और भी हुआरा हुआओा राव वर भी हुआँ! कि अड़क निया कि अज़क आई कि अड़क का रएट फैस कंपर है कि कहां से आई हो गार्गन कभी लेश्ट एंग उक्ताम साप का सामान लाई हूं तलाशी लो कि बेंगी खातुन हमारी मुन्तजर हैं जा सकती होगा आखेत खुली रखना उस्मान की बेटे कहीं भी हो सकते हैं हमारा छुली रखना दीता है लोगे दो मुन्ता वे लोगे लोगे लो धिराव जा जाना की बेहां सिपाईयों, अपने चारों तरफ एत्याद से देखते रहो हूँ ओलोफ, उसने चामुरों पर हमला किया है चलो भाईयों, चलो, चलो चलो अभरिफ, चलो अभरिफ, चलो अभरिफ, चलो अभरिफ, चलो बायों थांज अलाव अभरिफ जहुम आणोर मतोर फ्लाओताburg परखेए ऐस तुछ तार मताम पोलिए हां लेस तंदर उनक ठी.... शुकम, शौकल अठाड़ जटाड़ पड़ा की लाओे लेला? कि अगाया की लाओे थाव छुपर राव washing. कि अख्व। आप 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 वो समझते हैं मेरे हाथ से फाग कर आप मैं उनकी सर्जमीनों को चला दूंगा मैं उनकी सर्टन से जुदा कर दूंगा कर दूंगा जर्णों भुन्हों, भुन्हों! जिए बच्सुर उसरा उन्हें जहां, उसलो कर दिए! जुए जुए हुए जुए हुए झाल ने लिए जुए हुए, तुए हुए यह चाल कहां जा रही थी फ्रीक बेंगे तुमसे हिसाब लूगी खेल अब खतम फ्रीक तुम्हें यहां तुम्हारी मौत खेंच करना ही है फ्रीक तुम्हारा खेल खत्म अब मरोगी तुम्हें लगता है मुझे इस धोके का इल्म नहीं था है स्पाईयों आजो यहां जल्द ही तुम्ही गीदुरों को जहन्नम वासल करेंगे हमला खावातीन इस तुम्हें जल्द ही तुम्हारा वक्डाश खेलों कर डाव तुम्हार खेलो नहींunte मुझे नहीं मार सकते स्मिहान के बारे में सब कुछ जानती हो मेरे महताज हो एह मकॉम तुम सब को मार तुमगी, फ्रेग मेरे बेटों के साथ कुछ नहीं करना चाहिए था चामूनों में हम पहदूरी के साथ लड़े मेरे सरदार हमारी गुवत की वज़ा से हमें कम नुकसान पहुँचा लेकिन लेकिन आपके वाले दर्दूर गाजी और आपके साथ मिलकर लड़ने वाले गाजी शहीद हो चुके हैं मेरे जनाब गाजी हमारे कवीले की जड़े हैं नेदान जंग से होकर आते हैं नए शिपाहियों को तर्वियत देते हैं अलोफ ने हम पर हमला किया और यहां फिरिक अपने अंजाम को पहुची शहीदों का बदला ले लिया है हमने जनाब अल्ला का शुकर है अल्ला इन जालिमों को तुमारे हादों शिकस दिलवाता रहेगा मेरी बहादुर पाला मोटाद रहना ज़रूरी है फिर एक उस इन्तिकाम का आगास थी जो हम जालिमों से लेने जा रहे है हमारे साथ जो जन्ग पर जाने वाले हैं भोशिश करो कि इस दफ़ा किसी कभी खून इस जमीन पर नहीं बहना चाहिए और जिस तरह उन्होंने इस सर्जमीन पर हमारे घाजियों को शहीद किया उनके बदले की खातर इस जमीन पर उनका खून बहाया जाएगा कल तक सारी तैयारिया मुकमल हो जाएंगे हमने उन जालिमों को जो ढील दे रखी थी वो खत्म हो गई रहम हर्गिस नहीं किया जाएगा और इन अगॉल पर अपना जंडा नहरा देने के बाद बादे के मताविक हम तुम्हारी शादी करवाएंगे जनाब क्या आपको लगता है कि ऐसा करना मुनासिब होगा इस वक्त इस तरह के मामलात में सोचा नहीं जाता जंग हमारे लिए इद होती है और शादी भी एक खुशी है बेटा जैसा आपको मुनासिब लगे जनाब क्या मैं अंदर आ सकता हूं जनाब आ जाओ जनाब बेंगे खातुन और अक्ताम साब आएं आईशा खातुन ने इस तक्बाल किया आपने इने मेरे बारे में क्यों नहीं बताया बाए सुंगूर सिपाही खुशाम दीद शेख मौतरम खुशाम दीद असलाम वालेकूम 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 आपने वालेकूम कर द thick फजसे चुशाम पताया में आएस आएसे आपने वालेकूम यह खोल क्यों नहीं रहा हां यह पास क्या है लेकिट अमिसे खोल लेंगे कुई यह सबस्कोW इव टन्योज। जर अब हुच उना है कि अपको चैर कुटाए क्या तुम हो भाई तुर्कु साफ तुर्कु साफ हम यहाएं हम इसे खोल वे हैं यह फस गया है आप इंतजार करें हम यहीं इंतजार करेंगे भाई याल्ला यह जेडर कुछे आटे कोई आटे कोई आ रहा हुए पिछ आटो यह क्या है तुर्कु साफ माशालला आजए ये तुम ठीक हो भाई अल्ला का शुक्र है यकीनन आप ठीक होगी हाँ, खुश आमदीद हमें एक बार फिर कठे हो गए हाँ, शुक्र है चलाब शुक्र जल्दी हमारा पर जम लहरा है का इंशालला इंशालला चलो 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 बार दो अल्हम्दुलिल्ला कल हमारे हाँ दो शादिया है शेख माशालला माशालला आप निस्व इमान की तरफ गामजन है बेटा और बागी निस्व के लिए अल्लाह का खौफ हमेशा दिल में रखिए आपकी दौाउं का बहुत शुक्रिया मेरे शेख अल्ला हमें रास्ते पर काइम रखे आमीन अल्ला पाक आपकी शादिया और आपके एमान में बरकट डाले आमीन अल्ला इस रिश्टे को मुबारक करे अक्ताम साहब आमीन शेख आमीन एक तरफ तो अपनी अलाद से दूर होने का अफसोस होता है लेकिन दूसरी जानिब एक ऐसे खानदान का आगास हो रहा है जिसे देखकर एक बाप को खुश होना चाही है ना जी हाँ जी हाँ शेख मेरी सिर्वेक ही बेटी है और अल्ला ने मुझे बेटे से नवाजा ही नहीं फिर बातूर था जो मेरे बेटी की तरह था लेकिन वो शहीद हो गया लेकिन अब मेरा एक और बेटा है अल्ला इन दोनों पर परकते नाजल फरमाए आमीन आमीन इन्शाला आमीन नौजवानों के लिए खानदान शुरू करना बहुत आहम है रसुल्ला सुल्ला अले वाले वाले उसल्म ने क्या फरमाया जानते हो बताएं अजीजों निकाह मेरी सुन्नत है और जो सुन्नत पर अमल नहीं करता वो हमारे तरीके पर नहीं तुम शादी करो क्योंके मैं दीगर उम्मतों पर तुम्हारी कसरत देख कर फखर करूंगा शेख नाना कसरत से क्या मुरादे बताएंगे वो लोग जो नूर इसलाम से रोशन हो ऐसे मौमिनों की कसरत इनकी शादी होगी और बच्चे होंगे वो बच्चे इसलाम के अखलागियात से परमान चड़ेंगे और उसके दीन का पेगाम अपनी मा और बाप की तरह जहान में फैलाएंगे जब महषर का मैदान सजेगा अल्ला के बेगाम को आगे बढ़ाने वाला अलकासर जन्नत के मकाम पर रसलिल्लह नै वालियस्से मुलागात करेंगे इन्शाला, इन्शाला, शेर यहां पर कसरत से यह मुराद है अलाउदीन काफी दिल्चस्पी रखते हो उन मौजवात में, मैं देख रहा हूँ थोड़ इंतिजार करो इंतिजार करो देखो जरा, तुम्हारा भाई पहले है मैंने इसलिए नहीं पूछा, बाबा लेकिन फिर भी जो आप उनासिप समझते हैं मैं शेजादी की नियत को समझता हूँ, उस्मान साहब इन्हें जानना है आग पैमूर सिपाही की आलचिचिक बेटी से शादी तो हो रही है लेकिन उस दूसरी शादी का क्या कि जिसका जिकर आपने किया था कि दो शादिया होंगी अजीजों, निकाह जिस तरह मौमिन के लिए अहम है, जंग भी उतनी ही फौकियत रखती है इसलिए दोनों को शादिया करार दिया जा सकता है दोनों ही हमें ज्यादा कसरत देते हैं हम जंग कुफार को अपनी तरफ लाने के लिए लड़ते हैं इसलाम फैलाने के लिए लड़ते हैं जंग के दौरान भी हम अपने अखलाग को बरकरार रखते हैं इसी वज़ा से मौमिन जंग के मैदान में बहुत से काफिरों पर असर अंदाज होता है और उन्हें इसलाम का शर्फ हासिल करने की वज़ा बनता है मौमिनों की तादाद बढ़ती है वो बहैसित काफिर आप से लड़ते हैं आप लोगों का अखलाग देख कर इसलाम से मुतासिर होकर वो मौमिन भाई बन जाते हैं लेकिन उन में से सब के सब नहीं कुछ ऐसे काफिर हैं जिनके दिल गुनाओं से स्या हो चुके आप उनसे कहते हैं वो सुनते नहीं आप उनको दिखाते हैं लेकिन वो देखते नहीं वो आपके दीन और अल्ला से जंग करने से नहीं इचकिशाते ऐसे लोगों के लिए हमारे हत्यारों और दिलों को मजबूत होने की जरूरत है हम जालिमों पर रह्म नहीं करेंगे ताके मसलूम के हुगूग का तहफूस कर सके कल जाली away है यह तो हमारा फर्स है महत्रम शेय今日は रसूल आलाएं के हदीस सुन्ते इंशाला अमल भी करेंगे इंशाला जरा इंशाला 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 हम ने मे possibility आदाज में ज्यादार होना चाहते हैं ताके सालिमों के खिलाफ हम खड़े हो सके यही है जो हमें मज़ीद आगे लेकर जाएगा जो हमारे खाबों को हकीकत में तबदील करता है ऐसा दरिया है यह तो हमारा मुकदर इसलाम की खातर उठने वाली तलवारे है हा मगर उन तलवारों को उठाने के लिए बहुत सी कलाईयों की जरौत है माशालला हमारे सिपाई बहादुर है वो जंग की दावत में शामिल होने से पीछे नहीं अटती लेकिन मैं देख रहा हूँ कि जब इनकी शादी की बात होती है तो सुस्ती का मुजाहरा करते हैं इनकी बारी भी जल्द ही आएगी शेर ये सब भी शादी करेंगे लेकिन पहले अनकोल हसल कर ले उसके बाद सब की शादी की दावते मुनक्यत होंगी इन्शाल राहे फरार नहीं है कोई जो हुकम जनाब जो आपका हुकम यकीनन हुकम है हाँ इसा ही है